सीमा सुरक्षा बल के द्वारा 2400 किलोमीटर की साइकिल रैली। लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल की जन्म जयंती 31 अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। इस अवसर पर देशवासियों में राष्ट्रीय एकता अखंडता की भावना का संचार करने सशस्त्र सीमा बल के जवान भारत भूटान बॉर्डर के जय गांव से केवड़िया गुजरात तक साइकिल रैली से निकले हैं। जवानों की ये साइकिल रैली का गुरुवार को मध्य प्रदेश के सागर जिले में सीमा में प्रवेश हुआ, जहां जिले के खिमलासा कस्बे में यात्रा का विश्राम हुआ। उत्तर प्रदेश के ललितपुर से सागर के खिमलासा पहुंची इस यात्रा का कस्बा वासियों ने जगह जगह स्वागत किया और यहां रात्रि विश्राम के बाद ये रैली शुक्रवार 15 अक्टूबर को सागर जिले के खुरई राहतगढ़ होते हुए विदिशा जिले को प्रस्थान हुई। रैली का सिविल एवं पुलिस के द्वारा स्वागत किया गया। साइकिल रैली के बारे में team leader assistant commandant Sujeet Kumar ने यात्रा के मार्ग और उद्देश्यों की जानकारी दी।
स्वतंत्रता दिवस को लेकर के है। लौह पुरुष श्री वल्लभ भाई पटेल, सरदार वल्लभ भाई पटेल, उसकी स्मृति में निकाला गया है एक। तो ये एक बड़ी अच्छी पहल है। जैसे हमें सूचना लगी तो उन्हें हम प्रोत्साहित करने के लिए सम्मान सहित उनको हमने सम्मान किया है।
और फौज का सबसे बड़ा उसूल है कि इसके अंदर जोश अगर नहीं है तो फौजी नहीं कहलाएगा। और जैसे कि हमारे फोर्स हेडक्वार्टर से जैसा कि हमें आदेश मिला कि हमें ये चीज़ करना है, तो हम सब लोग विलिंग होके आए और हमारे अंदर ये जोश था कि हम भी देश के लिए कुछ करें और देश का नाम रोशन करें और लोगों के मन में ये दिखाएं कि हम फौज पे सिर्फ बॉर्डर पे नहीं, आम जनता के बीच में भी बहुत कुछ कर सकते हैं। जो भी कार्य दिया जाएगा हंस के करेंगे और पूरे जोश के साथ करेंगे, कोई परेशानी नहीं है। जैसे कि हमारे असिस्टेंट कमांडर श्री सुजीत कुमार साहब हैं, जिनके नेतृत्व में हम लोग ये साइकिल रैली कर रहे हैं, उनके साथ में वो जितना हमारा जोश बढ़ा रहे हैं और लोगों का प्यार मिलता जा रहा है, बहुत ही गर्व की बात है। और बहुत ही मैं लोगों का धन्यवाद करूंगा कि लोग हमें इतना प्यार दे रहे हैं, जिससे हमारा जोश और बढ़ता जा रहा है। ये 2400 किलोमीटर क्या है, अगर 4800 किलोमीटर भी होगा तो भी बहुत छोटी चीज़ है हमारे।
रैली निकाली जा रही है, इसका क्या उद्देश्य है, किस पर्पज से आप लोग ये रैली निकाल रहे हो, कहाँ से कहाँ जाएगी?
यह साइकिल रैली राष्ट्रीय एकता दिवस के उपलक्ष्य में सशस्त्र सीमा बल द्वारा निकाली गई है। यह हमने जयगांव, जो भारत भूटान सीमा पे स्थित है पश्चिम बंगाल राज्य में, वहाँ से यह रैली निकली है और यह गुजरात के केवड़िया जो नर्मदा जिले में है वहाँ तक जाएगी। कुल 2400 किलोमीटर की यह साइकिल रैली है, जिसको 40 दिनों में पूरा करना है। और आज हमने खिमलासा से शुरू की है रैली और यह आज हमारा ग्यारसपुर में हॉल्ट है। और इस रैली का मकसद जो राष्ट्रीय आंदोलन तथा राष्ट्रीय एकीकरण में सरदार वल्लभ भाई पटेल का।
इसमें बहुत अच्छा लगा हम लोगों को। इस प्रकार की रैली निकलने में बहुत अच्छा लगता है और हमें सेवा करने का एक अवसर मिला, बहुत अच्छा लगा हमारे लिए।
Sujit Kumar, assistant commandant 36 battalion SSB।